कभी कभी जो है गुस्सा बहुत आता है कि क्या हो रहा है कि लोगों को जो हमारे बेरोज़गार भाई बंधु हैं, उनको रोज़गार नहीं मिल पा रहा है। कैसी नीतियाँ हैं? चार से पाँच साल हो चुके हैं लेकिन भर्ती नहीं आ रही है। किसकी? शिक्षक भर्ती की। तो इस चीज़ को सोच करके काफ़ी गुस्सा आता है और आप लोग कितना फ्रस्ट्रेट होते होंगे ये मुझे समझ में आता है। लेकिन जो आपकी वेदना है वो आप ही समझ सकते हैं। और देखिए रात रात जो है लोग धरना दे रहे हैं भर्ती आने के लिए, लेकिन कोई भी सुनवाई नहीं हो रही है। तो बड़ा जो है दुख होता है कि ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, फिर भी ऐसा हो रहा है। तो आइए इसी न्यूज़ पर चर्चा करेंगे कि क्या हुआ धरने में। देखिए एक बात मैं आपको बता दूं कि जो बेरोज़गारी का ठप्पा होता है वो बहुत ही बुरा होता है। जब आपके पास रोज़गार होता है तो आप जो है एकदम अच्छी तरीके से कहीं भी रह सकते हैं, कहीं भी कुछ भी पहन सकते हैं और घर वाले भी जो है एकदम निश्चिंत होते हैं। जैसे मेरे यहाँ जो है दो भाई हैं, उनकी जो है दो तीन साल पहले जो है बी टी सी कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन वो इंतज़ार में बैठे हैं। तो हमारे घर वाले जो हैं चिंता में रहते हैं कि उनकी जो है नौकरी कब लगेगी। मैं भी सोचता हूँ कि मेरे छोटे भाई की नौकरी कब लगेगी। तो आप सभी मेरे छोटे भाई हैं और बड़ा ही सोचने का विषय है ये कि ऐसा क्यों होता है। क्यों होता है? क्योंकि सरकार जो है इस ओर ध्यान ही नहीं देती है कि भर्ती करवानी है, लोगों को रोज़गार देना है, लेकिन रोज़गार देने का कोई मतलब ही नहीं होता है। सरकार आई है पाँच साल के लिए, अब कोई मतलब नहीं है। जैसे ही चुनाव आता है भर्ती निकलने लगती है और वो भर्तियां कहाँ निकलती हैं? न्यूज़पेपर में निकलती हैं। न्यूज़पेपर में निकल आया कि पचास हज़ार से अधिक पद जो है खाली हैं, लेकिन भर्ती का कोई अता पता नहीं है। जो शिक्षा सेवा चयन आयोग है उसके अध्यक्ष अभी बनाए नहीं गए हैं और अध्यक्ष बनाने में कितना टाइम लगता है? पाँच मिनट का टाइम लगेगा। लेकिन ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा। लोग धरना भी दे रहे हैं लेकिन तब भी कोई काम नहीं हो रहा। तो ये सोच करके काफ़ी जो है बुरा लगता है। बाकी देखते हैं सरकार क्या करती है और सरकार तक अपनी बात पहुंचाने के लिए आप जो है हमेशा प्रयासरत रहें, क्योंकि कभी भी जो है आपकी बात सरकार तक अच्छे से अगर पहुंच गई तो भर्ती जल्द से जल्द आ जाएगी। आइए देखते हैं न्यूज़ क्या है। लिखा है शिक्षक भर्ती के लिए रात भर धरने पर बैठे रहे बेरोजगार। देखिए बूढ़े बूढ़े लोग भी आए हुए हैं साथ में, बहुत सारे ऐसे हैं जो अपने बच्चे लेकर के जाते हैं, माताएं बहनें हमारी। तो ये सोच करके काफ़ी बुरा लगता है। रात भर धरना दे रहे हैं लोग। देखिए रात भर हमारी माताएं बहनें जो है धरना दे रही हैं, कैसा लगता है देख करके। क्या ये न्यूज़ जो है कभी नेताओं के पास, राजनेताओं के पास नहीं पहुंचती हैं? इन चीज़ों को जो है एकदम नकार देते हैं। अरे ठीक है बैठे हैं, बैठे रहने दो, क्या करना है, अभी आज चले जाएंगे, अभी थोड़ी देर बैठेंगे, चौबीस घंटे बैठेंगे, अड़तालीस घंटे बैठेंगे। लेकिन ये जो युवा है ना, यही जो है जब परेशान होता है तो फिर गवर्नमेंट भी परेशान होती है, क्योंकि जब युवा परेशान होता है तो जो ऊँट होता है ना, ऊँट की चोट जो है वो अच्छों अच्छों को बदल देती है।
भाई चुनाव जो है आपका वो लगभग मई 2024 में होगा, मई 2024 में होगा और मार्च में जो है आचार संहिता लग जाएगी, मार्च में आचार संहिता। और लोग कह रहे हैं कि मार्च के पहले जो है भर्ती हो जाएगी, कितना भी मतलब टेट के बाद जो है टाइम नहीं मिलेगा और भर्ती हो जाएगी। खिलवाड़ है क्या, खिलौना है क्या भर्ती करवाना? मैंने आपको बताया है कि भर्ती होना इतना आसान नहीं है, क्योंकि भर्तियाँ जो है हमारे यहाँ बहुत लंबे चरण में होती हैं। पहले तो टेट का एग्ज़ाम होगा, फिर आंसर की पर केस होगा, हाई कोर्ट जाएगा, फिर सुप्रीम कोर्ट जाएगा, उसके बाद शिक्षक भर्ती आएगी, फिर उस पर केस होगा, फिर सुप्रीम कोर्ट जाएगा। छः सात चरणों में जो है तो भर्ती होती है। केवल दो चरण नहीं है यहाँ पे कि टेट हो गया उसका रिजल्ट आ जाएगा एक महीने में। भाई किसी भी फॉर्म को भरवाने के लिए लगभग लगभग आपको बीस दिन चाहिए एक फॉर्म को भरवाने के लिए। और आपके पास टाइम कितना रह गया है? अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, पाँच महीने। पाँच महीने में क्या भर्ती हो जाएगी? नहीं हो पाएगी। अगर अभी आज की डेट में यूपी टेट का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाए तो मानता हूँ दिसंबर के पहले वीक में आप टेट करवा सकते हैं, बहुत फास्टेस्ट प्रक्रिया। लेकिन अभी अध्यक्ष जी ही नहीं बने हैं तो टेट वेट तो होगा ही नहीं, ठीक है। बहुत फास्टेस्ट प्रक्रिया बता रहा हूँ कि आज के दिन जो है यूपी टेट का नोटिफिकेशन जारी हो जाए और दिसंबर के पहले वीक में जो है आपका रिजल्ट मतलब पेपर हो जाए, रिजल्ट जो है आपका दिसंबर में ही आ जाए, तब भी जो है जनवरी में अगर नोटिफिकेशन जारी करेंगे तो फरवरी में एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा। कोई खेल नहीं होता है भाई। ये थोड़ी है कि आज ये नोटिफिकेशन जारी किया उसके सात दिन के बाद एग्ज़ाम करवा देंगे, कम से कम दो महीने का टाइम तो होना चाहिए बीच में। लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं नहीं चुनाव है तो भर्ती होगी ज़रूर। अरे खेल है क्या भर्ती करवाना? लेकिन मेरा मानना है आप लोग अपना प्रयास करते रहें, हो सकता है कि चुनाव के पहले नोटिफिकेशन आ जाए शिक्षक भर्ती का। मैंने आपको पहले ही कहा है कि भर्ती होना इतना आसान नहीं है, रिटर्न एग्ज़ाम नहीं होगा, लेकिन आप लोग अपना प्रयास करते रहें क्योंकि चुनाव का माहौल है और चुनाव के माहौल में भर्तियां आती हैं। लेकिन उधर देखिए बिहार को दे दनादन भर्ती, भैया दे दनादन भर्ती आ रहे हैं, पुलिस की भर्ती, कहीं जो प्राइमरी लेवल में भर्ती देख तो रहे हैं एक लाख अस्सी हज़ार शिक्षक भर्ती हैं। भैया कोई खेल है एक लाख अस्सी हज़ार भर्ती लाना? वहाँ का युवा खुश होगा कि यहाँ का युवा खुश होगा? पाँच साल से कोई भर्ती ही नहीं भाई। वहाँ तो मान लीजिए मैंने, मैं मानता हूँ कि चुनाव है तो ठीक है, यूपी में चुनाव है तो भाई यूपी में क्या लोकसभा का चुनाव है तो भैया बिहार में भी जो है तो चुनाव है लोकसभा का, लेकिन वहाँ पर आ रहा है। बाकी देखते हैं यूपी गवर्नमेंट जो है इस ओर कब ध्यान देती है और कभी भी जो है आशा मत छोड़ें, सब कुछ अच्छा होगा। शिक्षक भर्ती के लिए रात भर धरने पर बैठे रहे रोजगार। परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में शिक्षकों के एक, एक लाख छब्बीस हज़ार रिक्त पद होने के बावजूद पाँच वर्षों से भर्ती नहीं होने के बावजूद डीएलएड प्रशिक्षित बेरोजगार सोमवार को पूरी रात पत्थर गिरजाघर के सामने धरने पर बैठे रहे, धरने पर बैठे रहे ऐसी गर्मी में।
गिरजाघर के सामने धरने पर बैठे ऋचा साहू, पूनम यादव, स्नेहा सिंह समेत कई लड़कियाँ भी धरने पर बैठी रहीं। कितना बुरा लगता है जब हमारे घर की लड़कियाँ जो है रात में वो कहीं जाएँ। हमारे यहाँ जो है जब सात बजता है गाँवों में तो लड़कियाँ घर के अंदर हो जाती हैं। शहरों की बात करें तो आठ नौ बजे तक जो है लड़कियाँ घर के अंदर हो जाती हैं और रात भर जो बैठी हुई हैं, ये सोच के बहुत ही बुरा लगता है। डीएलएड प्रशिक्षित मोर्चा के अध्यक्ष रजत सिंह का कहना है कि जब तक उनकी मुलाकात बेसिक शिक्षा मंत्री या बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव प्रताप सिंह बघेल से नहीं करा दी जाती है, नई भर्ती शुरू होने का लिखित आश्वासन नहीं मिलता, तब तक वहीं धरना देते रहेंगे, वहाँ से नहीं उठेंगे। अच्छी बात है, बिल्कुल धरना दें, बिल्कुल ना उठे वहाँ से। अपनी बात मनवानी है, देखिए लोग जो है शांतिपूर्वक धरना दे रहे हैं तो बिल्कुल सरकार को बातें सुननी चाहिए। बाकी उम्मीद है कि भर्ती जो है जल्द से जल्द आएगी। और भी मैं एक मुद्दा उठाना चाहूँगा, देखिए, और जो मीडिया है, एक दो चैनल हैं वही दिखाते हैं कि भर्ती क्यों नहीं आ रही है, युवा जो है सड़कों पर बेरोजगार घूम रहा है। बाकी जितने न्यूज़ चैनल हैं, अभी मैं आपको बता दूं कि ओल्ड पेंशन वाला जो धरना हुआ था, जो आपके बाबा दादा को जो है पेंशन मिलती है, पेंशन जो है बहुत ही ज़रूरी होती है। कम से कम लाख डेढ़ लाख लोग जो है रामलीला मैदान में दिल्ली में जो है उपस्थित हुए थे, उसका किसी चैनल पर जो है प्रसारण नहीं हुआ। कितनी दुख की बात है भाई। जब आप साठ साल के हो जाएंगे, अगर आपके पास पैसा नहीं आएगा तो आपके बच्चे जो है वो आपको तवज्जो नहीं देंगे भाई, नहीं देते हैं। आप चाहे जैसी परवरिश कर लें, ठीक है, क्योंकि अगर आपके पास पैसा होगा तो आपको जो है तवज्जो मिलेगी, लेकिन नहीं, जो राजनेता है उनको चार चार पेंशन मिलती है, लेकिन टीचर है और भी कर्मचारी है उनको अगर पेंशन मिल जाएगी तो भैया जो है किस पर, राज्य के जो राज्य का खजाना है उस पर जो भार बढ़ेगा। ये कौन बताते हैं? ये जो है चैनल वाले बताते हैं, जो मतलब जो ये कहते हैं कि ओल्ड पेंशन जो है वो भार बढ़ाता है। ऐसा कुछ नहीं है, पुरानी गवर्नमेंट तो देती तो थी, हमारी सैलरी से तो पैसा काटा जाता है, लेकिन न्यूज़ वाले नहीं दिखाते हैं। कभी ना कभी ऐसा सूरज, मतलब कभी ना कभी जो है ऐसा दिन ज़रूर आएगा तो ये चीज़ें जो है न्यूज़ पे आएंगी। अब देखते हैं कब होगा ऐसा, काफ़ी दिनों से तो ऐसा नहीं हुआ है। बाकी आप लोग जो है अपनी बातें धरने धरने से पहुंचाते रहें, ट्वीट करें, पत्र लिखें, प्रत्यावेदन दें, तभी जो है भर्ती आ सकती है, अन्यथा आप लोग जो है अभी और बेरोज़गार रहेंगे। तो मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। बाकी ये चीज़ देख करके बहुत ही दुख हुआ। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.